देख रहा है विनोद, कैसे कैसे जुगाड़ लगा के लोग Apple Watch खरीदते हैं। वैसे किसी को अगर समझ नहीं आया हुआ पिछली वीडियो में क्या हुआ, तो मैंने दुबई से अपने रिलेटिव से मंगवाई थी Apple Watch सीरीज़ सेवन अपने दोस्त के लिए, और फिर मैं उसको दे दी और वो इस्तेमाल कर रहा था Apple Watch सीरीज़ फाइव, तो मैंने उससे ले ली और अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ इसको। मैं पहले इसलिए यूज़ नहीं कर रहा था क्योंकि मुझे बहुत ही बुरा लगता था कि यार एक दिन की बैटरी है इसमें, रोज़ चार्ज करो इसको, हम मोबाइल फ़ोन तो चार्ज करते ही हैं, अब चलो अपनी घड़ी भी चार्ज करो। मेरा अमेज़ फिट जो था सात दिन की बैटरी देता था, उसी पे मैंने एडजस्ट किया हुआ था क्योंकि उससे पहले मैं मी बैंड इस्तेमाल करता था जो बीस पच्चीस दिन आराम से दे देता था। मगर फिर मैं वॉच की तरफ जब गया कि चलो वॉच कर लेते हैं यार, बैंड तो बहुत हो गया, बहुत साल से पहना है, तो मैंने ये थोड़ा सा उसमें कॉम्प्रोमाइज़ किया था कि चलो सात सात दिन पे उसे चार्ज करेंगे, वो भी थोड़ा भारी पड़ता था। मगर अब जो है हम आ गए हैं रोज़ चार्ज करने के लिए एक और एडिशनल डिवाइस। तो Apple Watch सीरीज़ फाइव के बारे में बात करने से पहले मैं बता देता हूँ, Apple Watch सीरीज़ सेवन जो मेरे पास आई थी दुबई से, उसका मैंने अनबॉक्सिंग कर दिया है। दस हज़ार रुपये का करीब का फ़र्क था। यहाँ पे अमेज़ॉन डॉट इन पे जो है बयालीस हज़ार रुपये की है, तो वहाँ पे जो है वो तीस हज़ार रुपये अगर कन्वर्ट करें, तेरह सौ रुपये या साढ़े बारह सौ रुपये रेट रहता है, उसको अगर कन्वर्ट करेंगे तो तीस हज़ार रुपये का पड़ेगी। तो बारह हज़ार रुपये का फ़र्क तो यहीं यहीं था जी पी एस वाले मॉडल में फोर्टी फाइव एम एम की। तो अनबॉक्सिंग में क्या है कि बस एक पाँच वॉच मिलती है, सिलिकॉन स्ट्रैप मिलता है। ये स्टार लाइक कलर का था वॉच, तो इसके साथ तो ये उसी कलर का जो है वो सिलिकॉन रिस्ट बैंड भी मिला हुआ है। इसके अलावा थोड़ा सा पेपर्स वेपर्स थे और एक चार्जिंग केबल थी जो कि टाइप सी केबल है, और इसके साथ चार्जर नहीं मिला, जैसे कि अब हर आईफोन के प्रोडक्ट्स के साथ हो रहा है। लैपटॉप के साथ अभी भी मिलता है मगर आईफोन के साथ नहीं मिलता है, आईपैड के साथ नहीं मिलता है और वॉच के साथ भी नहीं मिलता है। अगर आईफोन है तो यूज़ कर सकते हो अपना चार्जर जो आपने सेपरेटली ख़रीदा होगा। तो ये थी Apple Watch सीरीज़ सेवन की कहानी, जो कि Apple Watch सीरीज़ फाइव या सीरीज़ सिक्स कह लें, फाइव और सिक्स में कुछ ज़्यादा खास डिफरेंस नहीं था, बिल्कुल सेम टू सेम डायमेंशंस थे, हर चीज़ सेम थी। Apple Watch सीरीज़ सेवन में जो थोड़ा सा डिफरेंस है वो ये है कि वो फोर्टी फाइव एम एम की है, बाकी फाइव और सिक्स सीरीज़ जो है वो फोर्टी फोर एम एम की है। वो इसलिए क्योंकि उनके बेजल्स जो हैं थोड़े से मोटे हैं, सीरीज़ सेवन के पतले वन एम एम के बेजल्स हो गए, तो वहाँ पे वन एम एम की बचत हो गई, जिसकी वजह से स्क्रीन थोड़ा सा बड़ा हो गया। उसका फ़ायदा ये हुआ है कि सॉफ्टवेयर के अंदर रिप्लाई करने के लिए, मैसेज का रिप्लाई करने के लिए, कोई नोटिफिकेशन का रिप्लाई करने के लिए अब आपके पास कीबोर्ड का ऑप्शन आता है। छोटा सा कीबोर्ड भी खुलता है जो कि फाइव सीरीज़ में और सिक्स सीरीज़ में नहीं खुलता है। इसमें सिर्फ एक माइक का ऑप्शन आता है जिसमें आप डिक्टेट कर सकते हो जो आपको मैसेज करना है, या फिर आप प्री डिफाइंड जो टेक्स्ट मैसेज होता है उसको सिलेक्ट करके रिप्लाई कर सकते हो। तो बहुत ज़्यादा ख़ास कुछ है नहीं क्योंकि छोटा सा कीबोर्ड है, उसमें भी अगर किसी की बड़ी उंगलियां हैं तो नहीं लगेगा। इसके अलावा उसमें जो है स्पेसिफिकेशन वाइज कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। हाँ ये एस सेवन का चिपसेट वो यूज़ करते हैं और एप्पल ने नाम ही ऐसे दे रखा हुआ है एस वन एस टू जैसे सीरीज़ फाइव के साथ एस फाइव है इसमें सीरीज़ सिक्स में एस सिक्स था सीरीज़ सेवन में एस सेवन का चिपसेट जो यूज़ किया हुआ है, मगर स्पेसिफिकेशन के हिसाब से कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं आए हैं। शायद थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ किया हुआ सॉफ्टवेयर तो शायद थोड़ा बेटर चलता हो। वैसे Apple watch सीरीज़ फाइव मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ और दोनों को मैंने कंपेयर किया था, मुझे कुछ खास डिफरेंस नहीं लगा था। एक चीज़ डिफरेंस ये है कि फोर के बाद जब फाइव में जब फाइव लॉन्च हुआ था तो मेमोरी जो थी इंटरनल स्टोरेज वो थोड़ी सी बढ़ गई थी, सोलह से बत्तीस हो गई थी, मगर अभी भी सो सिक्स में भी वही था और सेवन में भी बत्तीस जी बी की स्टोरेज थी तो वो कैरी फॉरवर्ड होता आ रहा है। स्पेसिफिकेशंस वाइज कुछ ज़्यादा खास फ़र्क नहीं है, सिवाय इसके कि वो थोड़ी सी बड़ी सी स्क्रीन है। और हाँ अल्ट्रा वाइड बैंड भी है, सीरीज़ सिक्स में भी था, सीरीज़ सेवन में भी है, सीरीज़ फाइव में नहीं था, मगर अभी उसका ख़ास कुछ इस्तेमाल नहीं हुआ है। अल्ट्रा वाइड बैंड जो होता है उससे एप्पल के आपस में डिवाइसेस जो होते हैं वो अच्छे से कम्युनिकेट करते हैं, उनको डिस्टेंस पता चल जाती है, तो थोड़ा सा प्रिसाइज होता है ट्रांसफ़र वगैरह। मगर इसमें भी मुझे नहीं पता चला, इसमें अल्ट्रा वाइड बैंड नहीं है सीरीज़ फाइव में, मगर इसमें मुझे कभी कुछ पता नहीं चला। जैसे एप्पल के इको सिस्टम के जो फीचर्स होते हैं जिसके बारे में मैं अभी बात करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं बता दूँ कि Apple watch सीरीज़ सेवन जो है वो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अट्रैक्टिव है, थोड़ा सा बड़ा लगता है इसके मुकाबले। मगर मैं उस पर इसलिए नहीं गया क्योंकि अभी मैं टेस्ट ही कर रहा था कि वही मैं जैसे मैंने बताया कि एक दिन की बैटरी के साथ मैं रह पाऊँगा कि नहीं रह पाऊँगा, तो मैं डायरेक्टली उतना करने से अच्छा है कि मैं पहले कोई इस्तेमाल कर लूँ, क्योंकि 90 percent of the features, even 95 percent कहूँगा, जो सॉफ्टवेयर के फीचर्स हैं, जो एप्पल का सॉफ्टवेयर का ही सारा फीचर है, उसमें हार्डवेयर में कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं है, तो 95 परसेंट फीचर जो है इसमें काम करते हैं, सिक्स में काम करते हैं, सेवन में जो थोड़े से पाँच परसेंट थोड़े से एक्स्ट्रा हो गए हैं। अब मैं मैं बात करता हूँ Apple watch सीरीज़ फाइव के बारे में, जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ पिछले दो हफ्ते से। ये दो हफ्ते पहले वाली वीडियो है, अब दो हफ्ते के बाद अभी मैं इसके बारे में बात कर रहा हूँ। तो पहली बात करता हूँ इकोसिस्टम के बारे में, जो इकोसिस्टम वाले जो फीचर हैं, जैसे अगर आपके पास एप्पल डिवाइसेस हैं तो आपको पता होगा अगर दो एप्पल डिवाइसेस हैं तो दोनों कम्युनिकेशन कितना अच्छा है। जैसे एयर ड्रॉप से आप लैपटॉप से मोबाइल पे भेज सकते हो, मोबाइल से लैपटॉप पे भेज सकते हो फाइल्स। तो इसी तरह से वॉच में भी कुछ एक्सक्लूसिव फीचर्स हैं जिस जो a one of the main reasons है जिसकी वजह से मैंने ये लिया हुआ है। एक फ़ीचर तो ये है कि अभी मैं जिम में जा रहा था, अपनी वीडियोज़ रिकॉर्ड कर रहा था, ट्रांसफॉर्मेशन वीडियो पे मैं काम कर रहा हूँ, तो मैं थोड़ा थोड़ा अपने आप को रिकॉर्ड करता हूँ। तो जिम में जो है लाइटिंग इतनी अच्छी नहीं है, अच्छी तो है पर आर्टिफिशियल लाइटिंग में इतनी अच्छा काम नहीं करता है फ्रंट कैमरा जितना अच्छा बैक वाला कैमरा परफॉर्म करता है। मगर बैक वाले कैमरे से अपने आप को रिकॉर्ड करना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि फिर फ्रेमिंग का पता नहीं चलता है क्योंकि स्क्रीन दूसरी तरफ होती है। तो उसका एक ईजी सोल्यूशन ये है कि कैमरा रिमोट है वॉच के अंदर, तो आपको व्यू फाइंडर मिल जाता है। तो बैक कैमरा या फ्रंट कैमरा कोई भी कैमरा हो आप यहाँ से स्विच कर सकते हो और देख भी सकते हो, तो फ्रेमिंग करना ईजी रहता है। इसके अलावा आप वीडियो स्टार्ट भी कर सकते हो और स्टॉप भी कर सकते हो, फोटो भी ले सकते हो, टाइमर लगा के फ़ोटो भी ले सकते हो। इवन बेटर इसमें जेस्चर्स हैं, जैसे आपने ये क्लिंग किया या फिर ये ये टैप किया तो जेस्चर्स अगर एक्टिवेटेड होंगे एसेसिबिलिटी के अंदर तो आप इसका इस्तेमाल करके इसको नेविगेट कर सकते हो।
तो कुछ एप्पल का मैजिक जो यहाँ पे है वो काफ़ी ज़बरदस्त है कि अगर आपने वो ऑन करके रखा है कैमरा रिमोट तो आप ये करके वीडियो को स्टार्ट कर सकते हो और वीडियो को बंद कर सकते हो या फ़ोटो ले सकते हो या बहुत सारे काम कर सकते हो। जेस्चर्स बहुत कूल है, बहुत अच्छे हैं। हर चीज़ में इस्तेमाल नहीं होते, पर मैं इस चीज़ के लिए काफ़ी इस्तेमाल करता हूँ और ये one of the main reasons था कि मैं अपने आप को रिकॉर्ड करना चाहता हूँ, तो मैंने ये Apple Watch लिया as a remote view finder. दूसरे भी कुछ फीचर्स हैं जो कि काफ़ी अच्छे हैं, जैसे कि मैं अपना जो है लैपटॉप है मैकबुक, उसको अनलॉक कर सकता हूँ। वैसे पहले भी कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होती थी, फिंगरप्रिंट उसमें है तो फिंगरप्रिंट से अनलॉक हो जाता था, मगर अब यह है कि वो ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाता है क्योंकि Apple Watch अगर हाथ में पहनी होगी तो एप्पल डिवाइसेस आपस में कम्युनिकेट बहुत अच्छे से करते हैं। सेम गोज़ विद आईफोन भी कि आईफोन अगर भी फेस आईडी काम नहीं करता है तो फेस आईडी के अलावा ये Apple Watch से भी अनलॉक की जा सकती है आपका आईफोन। और फिर कॉलिंग और मैसेजेस तो है ही, और नोटिफिकेशंस भी है, और नोटिफिकेशन का रिप्लाई भी है। इसको आप सेट कर सकते हो Apple Watch की ऐप जो आप अपने आईफोन में या एंड्रॉयड इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो किसकी नोटिफिकेशन चाहिए किसकी नहीं चाहिए। आईफोन में बेटर काम करेगा क्योंकि एप्पल ऑफकोर्स दोनों सेम कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं, तो आप देख सकते हो कौन सा आपको नोटिफिकेशन चाहिए। इवन आप मिरर भी कर सकते हो कि सारे जो भी नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में रहेंगे वो यहाँ पे नोटिफिकेशन आएंगे, जो कि काफ़ी हेल्पफुल है। आपको छोटी छोटी चीज़ों के लिए अपना फ़ोन नहीं उठाना पड़ेगा, आपको मैसेज यही मिल जाएगा, ओटीपी यही मिल जाएगा, जो भी है। ओटीपी से कहूँ तो इसमें पासकोड है, तो पासकोड लगाना बहुत ज़रूरी होता है और वो एप्पल खुद ही एनकरेज करता है। फ़ायदा यह है कि अगर आप इसको नहीं पहने रहते हो तो वो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाता है, तो किसी और को एक्सेस नहीं मिलेगा। आप जब पहनोगे उसके बाद आप अनलॉक करोगे तो वो रिस्ट डिटेक्शन रहेगा कि आप ही ने पहन के रखा हुआ है, तब वो अनलॉक रहेगा। पर जैसे ही आपने खोला, ये खोला, ये लॉक हो जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि आपके नोटिफिकेशंस किसी और को नहीं पता चलेंगे, ओटीपी किसी और को नहीं पता चलेगा। काफ़ी खतरे वाली चीज़ है ये ओटीपी। इसके अलावा सीरी वाला है जो काफ़ी अच्छा फीचर है। गूगल असिस्टेंट मैं इस्तेमाल करता था जब मैं एंड्रॉयड फ़ोन इस्तेमाल करता हूँ, और जो मैं सीरी इस्तेमाल करता हूँ अपने फ़ोन पे या लैपटॉप पे इस्तेमाल करता हूँ क्विकली क्वेश्चन पूछने के लिए या फिर कुछ रिमाइंडर लगाने के लिए, तो सेम जो है वो वॉच पे काम करता है। और आ, मुझे अंदाज़ा नहीं था कि ये वाला फ़ीचर मुझे काफ़ी यूज़फुल लगेगा, मगर एक्चुअली में ये वाला फ़ीचर बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगता है कि सीरी को बोलो किसी को कॉल करने के तो वो कॉल कर देगा, टेक्स्ट करने को बोलो टेक्स्ट कर देगा। टेक्स्ट मैं इतना यूज़ नहीं करता हूँ, कॉलिंग फ़ीचर मैं यूज़ करता हूँ कि कॉल समवन। और सीरी बोलने की भी ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली यहाँ लाओ और बोल दो तो भी माइक एक्टिवेट हो जाता है और आप उसे बोल सकते हो, या फिर सेट अ रिमाइंडर, या फिर पाँच मिनट का टाइमर लगाओ या फ्लैश लाइट ऑन करो। ऐसे बहुत सी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो सीरी से आप कर सकते हो, फ़ोन उठाने की ज़रूरत नहीं। इन छोटे छोटे फीचर्स के बारे में एक सेपरेट वीडियो बनाया जाएगा, मगर अब आ जाते हैं हम दूसरे सेगमेंट की तरफ जिसमें हम फिटनेस एस्पेक्ट की बात करेंगे। फिटनेस में मुझे पहले से भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी, मेरा अमेज़ फिट बहुत अच्छे से सारी चीज़ें ट्रैक करता था, मेरे स्टेप्स ट्रैक करता था, हार्ट बीट ट्रैक करता था, उसमें एस पी ओ टू भी था, इसमें एस पी ओ टू नहीं है, सीरीज सेवन में है, इसमें सिर्फ ई सी जी है। और ई सी जी भी ठीक है, वैल्यूएबल है। कभी कभी आप you सी जी कर लो जिसमें आपकी हार्ट रेट की वैलिडिटी पता चलती है कि आपका यूनिफॉर्म है हार्ट रेट की नहीं है, तो काफ़ी अच्छा है। हार्ट रेट भी सेंसर भी अच्छा है, हार्ट रेट सेंसर ईजिली आपको बता देता है।
इसके अलावा वर्कआउट वाला सेगमेंट जो है वो मुझे बेटर लगा पिछली वाली वॉच के मुकाबले, क्योंकि वो ऑटोमेटिक डिटेक्शन है। जैसे आप अगर वॉक कर रहे हो तो नॉर्मल वॉक से अगर थोड़ी सी ज़्यादा वॉक कर रहे हो तो ये डिटेक्ट कर लेता है कि आप वॉक कर रहे हो, आउटडोर वॉक कर रहे हो, तो वर्कआउट को वो ऑन कर देगा। और अगर जब आपने पॉज किया तो उसको पॉज भी कर देगा, बंद भी कर देगा, या फिर आपको नज करेगा, बोलेगा ये बंद कर दो या स्टार्ट कर दो, जो भी है। ऑटोमेटिकली डिटेक्शन अच्छा करता है। वर्कआउट जो आप जिम में करोगे उसमें भी इसमें ऑप्शन है कि वेट लिफ्टिंग मशीन वगैरह जब कर रहे हो तो उसको डिटेक्ट कर ले। फिलहाल वैसे मुझे अब कभी वो काम नहीं किया है। बाकी सब वर्कआउट तो काफ़ी अच्छे हैं। इसके अलावा इसमें काफ़ी मोटिवेशन टाइप का भी बना के रखा हुआ है। तीन रिंग है, मूव रिंग, स्टैंड रिंग और एक्सरसाइज रिंग। तो उस रिंग के आप टारगेट जो अपने सेट कर लो कि कितना मूव करना है, कितनी कैलोरी बर्न करनी है, 500 कैलोरी बर्न करनी है, तो मैंने 500 कैलोरी रखी हुई है, आधा घंटा की एक्सरसाइज रखी हुई है और छः घंटा का स्टैंड टाइम रखा हुआ है कि मैं इतना खड़ा रहूँगा। तो जब आप गोल अचीव कर लेते हो तो एक बहुत अच्छा सा रिंग बनती है और बताता है कि कॉन्ग्रेचुलेशन you have जो है completed your rings for today. तो काफ़ी अच्छा लगता है। इसमें चैलेंजेस वगैरह भी ऐड करें कि अपने दोस्त को ऐड करके उनसे कम्पीट करो कि कौन कितना ज़्यादा मूव किया, किसने ज़्यादा एक्सरसाइज करी। फिलहाल वो चीज़ मैं इस्तेमाल नहीं करता हूँ, पर ये मूव वाला सिस्टम मैं अच्छे से यूज़ कर रहा हूँ। इसके अलावा इसमें एक बहुत सही फीचर है जो फैट लॉस में बाकी लोगों को बहुत यूज़फुल लगेगा, जैसे मैं भी यूज़फुल है। आपको ये टोटल कैलोरीज बताते जाएगा कि कितने दिन कितनी कैलोरीज आपको दिन में आप खर्च कर रहे हो, मतलब आपका कैलोरी एक्सपेंडिचर कितना है। एक तो ये हो गया कि मूव के टाइम में आपका ये डिटेक्ट करता है हार्ट रेट और आपकी एज, जो भी आपने डेटा फिल किया है हेल्थ ऐप के अंदर अपने आईफोन में, उससे सिंक होके ये एनालाइज करता है कि आप कितनी कैलोरी बर्न कर रहे हो जब मूव कर रहे हो और जब मूव नहीं कर रहे हो। तो एक्टिव कैलोरीज जब आप मूव कर रहे हो तो वो एक्टिव कैलोरीज हैं, और टोटल कैलोरीज मतलब बाकी कैलोरीज जो है जब आप नहीं कर रहे हो मूव, तो सारी कैलोरीज मिला के ही आप ऐप के अंदर देख सकते हो और वहाँ पे आपको दिखाएगा कि इतनी कैलोरीज आप दिन में जो है आपका खर्चा है, आप एक्सपेंडिचर कर रहे हो। जिसका मतलब वो है कि अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो, एक्चुअली फैट लॉस करना चाहते हो, तो आप उससे कम कैलोरी अगर खाओगे तो बाकी वाली जो कैलोरी है वो आपके फैट से आपकी बॉडी लेगी, जिसे क्या कहते हैं कैलोरी डेफिशिट। तो जितनी कैलोरी आप डेफिशिट में रहोगे उतना आपका फैट बर्न वगैरह। एक एक्चुअली में ये बहुत अलग टॉपिक है जिसके बारे में हम अलग से बात करेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मैं उस टाइप की एक वीडियो बना सकता हूँ कि कैसे टेक्नोलॉजी की मदद से आप, आप वेट लॉस को अपना फास्ट कर सकते हैं या प्रिसाइज कर सकते हैं। तो हेल्थ फिटनेस ट्रैकिंग वाला जो मामला है Apple Watch का, वो भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी डिटेल्ड है। स्लीप वाले से मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम है क्योंकि इसमें नैपिंग ट्रैकर ट्रैकर नहीं है या फिर मुझे यूज़ करना नहीं है। नेटिव में तो नहीं है, शायद थर्ड पार्टी ऐप इंस्टॉल करने पर आ जाए। हाँ, एक और अच्छी बात यह है कि आप थर्ड पार्टी ऐप्स लिमिटेड हैं, पर थर्ड पार्टी ऐप्स इंस्टॉल करके इसकी फंक्शनैलिटी बढ़ा सकते हो। तो थोड़ी बहुत जो है वो ऐप्स भी हैं, मगर मुझे वो नैप वाला फीचर नहीं आया। जैसे मैं अमेज़फिट में नैप भी ट्रैक होती थी, अगर मैं दोपहर में एक घंटा आधा घंटा का नैप लेता हूँ तो वो भी ट्रैक करता था, मगर ये ट्रैक नहीं करता है। अगर आप अपने बेड से हट गए तो वो बेड को एक स्पेस बनाता है कि इतने टाइम आप बेड में रहे, उसके बाद आप हट जाओगे तो कहीं और सोओगे, तो उसको ट्रैक नहीं कर रहा है। मगर ठीक है, कोई बात नहीं। इसके अलावा डिटेल्ड डेटा जो है वो काफ़ी अच्छा है। जैसे ये बता देता है कि मैंने कितनी सीढ़ी चढ़ी दिन में, कितनी फ़्लाइट्स, कितने फ्लोर्स चढ़े। तो दो फ्लोर में मैं रहता हूँ, अगर चार बार आता हूँ तो वो आठ फ्लोर्स दिखा देता है कि आठ फ्लोर आप पे चढ़े हैं आज।
तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, डेटा काफ़ी ज़्यादा दे देता है। और अच्छी बात यह है कि आपके आईफोन से ये इंस्टेंटली सिंक है, यानी कि इंतज़ार नहीं करना पड़ता है। पिछले वाले वॉच जो मैं अमेज़फिट यूज़ कर रहा था, आईफोन और एंड्रॉयड दोनों के साथ मुझे ये पंगा था कि अगर मुझे सुबह उठ के स्लीप ट्रैकिंग देखनी होती है या कभी कुछ देखना होता है तो वो थोड़ा सा टाइम लगाता था सिंक करने में। ये तो इंस्टेंटली सिंक, मतलब सिर्फ जाके देख लो, दोनों चीज़ें सेम रहती हैं, इंस्टेंटली सिंक है। अब ये दोनों ही एप्पल के डिवाइसेस हैं तो इनका अपना सीक्रेट होता है, अपना मैजिक होता है, अच्छे से कनेक्शन रहता है, तो ये चीज़ इसमें फ़ायदा है। तो फिटनेस के हिसाब से भी मुझे सही लगा, फिटनेस के हिसाब से भी अच्छा है Apple Watch, इनकरेज करता है आपको ज़्यादा एक्टिव रहने के लिए। तो अब बात आती है कि क्या ये वर्थ है या नहीं, क्या Apple Watch वर्थ है या नहीं। मैं फाइव की बात नहीं कर रहा हूँ, ओवरऑल Apple Watch लेना सही है या नहीं, क्योंकि अभी चालीस पैंतालीस हज़ार रुपये की है Apple Watch series seven, series S E जो है मेरे ख्याल से वो तीस हज़ार रुपये की है। तो इन सब के बारे में मैं बात कर रहा हूँ कि लेना ठीक है या नहीं। देखो आप थोड़ा थोड़ा ऊपर जाओगे तो एक ज़्यादा ज़्यादा फीचर मिलेंगे, लेकिन जो मैंने बोला एस ई जो है वो तीस हज़ार रुपये की यहाँ पे मिल रही है, वो फाइव में जितने फीचर्स हैं वो उसमें फीचर्स हैं। सिक्स तो अब गायब ही है, सिक्स नहीं दिखती है, सेवन के बराबर ही है। अब एट जो आ जाएगी तो वो सेवन की प्राइसिंग में रहेगी, तो आप देख लेना। प्राइसिंग के बारे में मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ वर्थ है कि नहीं। तो अगर हम Apple Watch के इकोसिस्टम की बात करते हैं, एप्पल के इकोसिस्टम की बात करते हैं, इकोसिस्टम रिलेटेड फीचर्स की, जैसे रिमोट कैमरा अनलॉक कर देना अपने दूसरे डिवाइसेस को, एप्पल के डिवाइसेस को, या फिर एयरपॉड से कनेक्ट करके आप जब कॉलिंग कर रहे हो, अगर आपकी वाईफाई पे हो तो इस पर कॉल आती है, और एयरपॉड्स कनेक्ट हो तो कनेक्ट रहते हैं, आप रिसीव कर सकते हो कॉल। एयरपॉड के वॉल्यूम्स वगैरह जो है ऊपर नीचे कर सकते हो इसके क्राउन से। तो ये इकोसिस्टम के फीचर्स हैं जो कि कोई और वॉच में नहीं मिलेंगे। अगर वो फीचर्स चाहिए तो ये तो यही लेने पड़ेंगे। बाकी लाइफस्टाइल वाले जो फीचर हैं, जैसे कि कॉल आना और उसी से बात करना, जैसे हेलो बोल के how are you, क्या हो, कौन कौन हो, क्या कर रहे हो, या फिर टाइमर लगा लो या फिर टॉर्च ऑन कर लो, इस टाइप के जो फीचर्स हैं वो दूसरी वॉच में भी मिल जाएंगे। अमेज़फिट जो है, अमेज़फिट की सीरीज़ हैं जो दस हज़ार रुपये, नौ दस ग्यारह हज़ार रुपये की सीरीज़ के वॉचेस हैं, उसमें ये सारे फीचर्स मिल जाएंगे, टाइमर, वॉच और ये वो जो भी सारे फीचर्स हैं, तो वो भी ठीक है, ये भी ठीक है। बस का ये एक्सक्लूसिव है, बस खाली एप्पल के प्रोडक्ट्स अगर ऑलरेडी हैं तो एप्पल का फीचर है तो भाई उसके अलावा कोई कंपैरिजन ही नहीं है। मगर अगर लाइफस्टाइल के फीचर हैं, दूसरे फीचर्स जैसे फ़ोन करना, मैसेज का रिसीव करना, नोटिफिकेशन फ़ोन के आने वाले, तो वो सब जो है वो दस हज़ार बारह हज़ार रुपये वाले अमेज़फिट से भी हो जाते हैं। और अगर सिर्फ आपको ट्रैकिंग वगैरह करनी है तो मेरे ख्याल से ट्रैकिंग जो है फिटनेस बैंड भी बहुत अच्छी तरह से करते हैं। मुझे जब मैंने कंपेयर किया था अमेज़फिट को अपने बैंड के साथ, तो उसमें मुझे बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पता चला था। एक्यूरेट तो कोई भी नहीं है, ये भी एक्यूरेट नहीं है, क्योंकि अगर आप नींद में ऐसे बैठे हुए अगर हिल विल रहे हो तो ये तब भी थोड़ा बहुत काउंट कर लेता है।
एक्यूरेट तो कोई भी नहीं हो सकता हंड्रेड परसेंट, भले बोल सकते हैं कि ये ninety five percent, ninety six percent accurate हो और फिटनेस बैंड जो हो नाइन्टी फोर परसेंट, मगर प्राइस का रेशियो देखें तो कितना ज़्यादा डिफरेंस है। तो फिटनेस ट्रैकिंग करनी है, इफेक्टिवली ट्रैक करना है कितनी कैलोरीज आप बर्न कर रहे हो, कितना स्टेप्स चल रहे हो, हाथ में साइलेंट अलार्म चाहिए जो सुबह उठ को आपको उठा दे, किसी को परेशान ना करे, वो सारे फीचर बैंड्स में भी रहेंगे। तो अकॉर्डिंगली आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन सा प्रोडक्ट चाहिए। मगर जब एप्पल है तो फिर आप एप्पल, हाँ ठीक है, रिग्रेट नहीं होता है। अगर एप्पल का प्रोडक्ट इस्तेमाल कर रहे हो तो रिग्रेट नहीं होगा। तो बस यही था इस वीडियो में, और सोच रहे हैं वो भी वीडियो बना ही लें कि कैसे आप टेक्नोलॉजी से फ़ैट लॉस कर सकते हैं। हमने भी काफ़ी अच्छा घटाया है। तो बताना वीडियो चाहिए कि नहीं चाहिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। ख्याल रखिए अपना।